How to add a custom token on PancakeSwap. Guys आज की इस वीडियो में बात करते हैं कि आप pancakeswap पर custom tokens को कैसे ऐड कर सकते हैं। So without wasting any time let's jump into it. So guys सबसे पहले आपने pancakeswap को ओपन करना है। ओपन कर लेने के बाद आपने ट्रेड के ऊपर क्लिक करना है और फिर आपने जाना है एक्सचेंज में। एक्सचेंज में जाने के बाद गाइस आपने यहाँ पर सेलेक्ट करेंसी के ऊपर टैप करना है। टैप कर लेने के बाद गाइस आपने यहाँ पर आ, उस कॉइन का एड्रेस पेस्ट करना है जो कॉइन इस लिस्ट के अंदर ना हो। सपोज़ अगर आप किसी ऐसे कॉइन को ऐड करना चाहते हो जो pancakeswap पर अवेलेबल ना हो तो आप यहाँ पर उसका एड्रेस पेस्ट कर सकते हैं, राइट। तो एड्रेस को पेस्ट करने का तरीका बहुत आसान है गाइस। आपने क्या करना है, आपने जाना है आ, इस वेबसाइट पर coin market cap dot com पर और ओपन कर लेने के बाद आपने यहाँ पर उस कॉइन को सर्च करना है। सपोज़ यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ सेफ मून। सर्च कर लेने के बाद आपने उसके ऊपर क्लिक करना है लाइक दिस, और क्लिक कर लेने के बाद गाइस आपने यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर आ, इसका जो बाइनांस स्मार्ट चेन का एड्रेस है उसको कॉपी करना है, राइट। सो मैं इसको कॉपी कर देता हूँ। कॉपी करने के बाद आपने pancakeswap को ओपन करना है और उस एड्रेस को फिर यहाँ पर पेस्ट कर लेना है। जैसे ही आप पेस्ट कर दोगे guys, as you can see कि यहाँ पर सेफ मून आ चुका है। तो आप इसी तरह किसी भी Custom Token को ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेक श्योर कि यहाँ से आपने बाइनांस स्मार्ट चेन का एड्रेस कॉपी करना है, आपने एथेरियम का नहीं करना है, right. So guys this is how you can add custom tokens on PancakeSwap. आप इसी तरह Custom tokens को pancakeswap के अंदर ऐड कर सकते हैं। गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को भी Subscribe कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.
Switch.